नमस्ते मित्रों, नमस्ते मेरे प्यारे भाई बंधुओं, आपको Ishwar ki Aur बुक, ईश्वर की ओर ज्ञान में सभी का स्वागत है। ध्यान से आज हम गर्भ गीता का सेकंड पार्ट सुनेंगे। अर्जुन वाचा, हे भगवान, किसी को धन में प्रीति है, कोई स्त्रियों में प्रीति करता है, इसका क्या कारण है? श्री कृष्ण वाच, हे अर्जुन, किसी का धन स्त्री सब नाश रूप है, मेरी भक्ति का नाश नहीं है। अर्जुन वाच, हे भगवान, राजपाट किस धर्म से मिलता है, विद्या कौन से धर्म से मिलता है? श्री भगवान वाच, हे अर्जुन, जो जो प्राणी श्री काशी में निष्काम भक्ति से तप करते हैं, वे देह त्यागते सो वह राजा होता है। जो गुरु की सेवा करता है सो विद्वान होता है। अर्जुन वाच, हे भगवान, किसी को धन अचानक बिना परिश्रम मिलता है, कोई धन सारी उम्र एकत्रित नहीं कर पाते, कोई रोग रहित होते हैं, सो उन्होंने कौन सा पुण्य किया है? श्री भगवान वाच, हे अर्जुन, जिन्होंने गुप्त दान किया है उनको धन अनायास ही मिलता है। जिन्होंने परमेश्वर का कार्य और पराय कार्य संवारा है वे रोग से रहित होते हैं। अर्जुन वाच, हे भगवान, कौन से पाप से असली अमली होते हैं और कौन पाप से कुष्ठ होते हैं? श्री भगवान वाच, हे अर्जुन, जो अपने गुरु की स्त्री से गमन करता है सो अमली होता है। जो गुरु से विद्या पढ़कर मुकुर जाता है सो गूंगा होता है। जिन्होंने कुकर्म किए है वे कुष्ठी होते हैं। अर्जुन वाच, हे श्री भगवान, किसी के देह में रक्त का विकार होता है सो किस पाप से कोई दरिद्री होता है? किसी को खंड वायु होता है, कोई अंधे होते हैं, पंगुल होते हैं, सो कौन से पाप से होते हैं? कोई स्त्री बाल विधवा होती है सो कौन से पाप से होते हैं? श्री भगवान वाच, हे अर्जुन, जो सदा क्रोधवान रहते हैं उनको रक्त रक्त विकार होता है, सो सुशील रहते हैं वे दरिद्री होते हैं। जो कुकर्मी ब्राह्मण को दान देते हैं उनको खंड वायु होता है। जो प्राणी स्त्री को नंगी देखते हैं, गुरु की स्त्री से कुदृष्टि करते हैं, जिसने गौ ब्राह्मण को लात मारी है सो अंधा व पंगुल होता है। जो स्त्री अपने पति को छोड़कर पराये पुरुषों के संग करती है सो बाल विधवा होती है। अर्जुन वाच, हे भगवान, हे हे श्री कृष्ण, तुम परब्रह्म हो, तुमको मेरा नमस्कार। आगे मैं तुमसे संबंधी जानता हूँ, अब मैं परमेश्वर रूप जानता हूँ। हे पार ब्रह्म, गुरु दीक्षा कैसी होती है, कृपा करके कहो। श्री भगवान वाच, हे अर्जुन, तुमको धन्य है, फिर तुम्हारी माता को धन्य है।
जिनको तुम ऐसे पुत्र हुए जिसने गुरु दीक्षा पूछी है। हे अर्जुन, सारे संसार में गुरु जगन्नाथ है। विद्या का गुरु काशी है। चारों वर्णों में गुरु ब्राह्मण, ब्राह्मण का गुरु संन्यास, संन्यासी उसको कहते हैं जिसने सबको त्याग करके मेरे विषय मन लगाया है, सो ब्राह्मण जगत गुरु है। हे अर्जुन, यह बात ध्यान देकर सुन, सुनने की है। गुरु कैसा हो? जिसने सब इंद्रियां जीती हो, जिसको सब संसार रूपी नजर आता हो, सब संसार ईश्वर रूप नजर आता है, सब जगह वे उदासीन हो, ऐसा गुरु करे जो परमेश्वर के जानने वाला होवे, उस गुरु की पूजा सब तरह से करे। हे अर्जुन, जो गुरु का भक्त है सो मेरा भक्त है। जो प्राणी गुरु सन्मुख होकर मेरा भजन करता है, उनका भजन करना सफल है। जो प्राणी गुरु के विमुख हो, उनको सप्त ग्राम में मारे का पाप है। गुरु से विमुख प्राणी का दर्शन करना योग्य नहीं है। गृहस्थ गुरु से विमुख हो सो चंडाल के समान है। जिस जगह मदिरा का भा, भांड हो उसे दिए में जो गंगा जल है सो अपवित्र होता है। इसी तरह गुरु से विमुख का भजन भी अपवित्र होता है। उसके हाथ के देवता भी नहीं लेते, उसके सर्व काम कर्म निष्फल है। कुकुर सुकुर गंधर्व काक और इन सब योनियों में सर्प की बड़ी खोटी योनि है। इन सबसे भी वह मनुष्य खोटा है जो गुरु नहीं करता। गुरु बिना गति नहीं होती, यह अवश्य नरक को जाएगा। गुरु दीक्षा बिना प्राणी के सब कर्म निष्फल होते हैं। हे अर्जुन, जैसे चारों वर्णों में मेरी भक्ति करना योग्य है, तैसे ही गुरु उद्धार की गुरु की भक्ति करनी, सेवा करनी योग्य है। जैसे सब नदियों में गंगा श्रेष्ठ है, सब व्रतों में एकादशी का व्रत श्रेष्ठ है, वैसे अर्जुन सबसे गुरु सेवा उत्तम है। गुरु दीक्षा बिना प्राणी पशु योनि के पाता है, धर्म करता है सो पशु योनि के फल भोगता है, चौरासी में घूमता रहता है। अर्जुन वाच, हे श्री कृष्ण जी, गुरु दीक्षा क्या वस्तु है? श्री भगवान वाच, हे अर्जुन, धन्य जन्म तेरा जिसने यह प्रश्न किया, तू धन्य है। गुरु दीक्षा दोनों दो, दोनों अक्षर है। हरि नाम इन अक्षरों का गुरु कहते हैं, कहता है। यह चारों वर्णों का जपना श्रेष्ठ है। हे अर्जुन, जो गुरु की सेवा करता है, मेरी सेवा करता है, मेरी उस पर प्रसन्नता है, वह चौरासी से छूट जावेगा, जन्म मरण से रहित।
गर्भ गीता है। श्री कृष्ण महाराज के मुख से अर्जुन के श्रवण किया है। गुरु दीक्षा लेना उत्तम कर्म है। उसका फल यह है कि नरक की चौरासी से जीव बचा रहता है, भगवान प्रसन्न रहते हैं। जो गुरु करता है वो जन्म मरण से छूट कर नरक नहीं भोगता है। जो प्राणी गुरु की सेवा नहीं करता सो साढ़े तीन करोड़ वर्ष तक नरक भोगता है। जो गुरु की सेवा करता है उसका कोई कई अश्वमेघ के पुण्य का फल होता है। गुरु की सेवा मेरी सेवा है। हे अर्जुन, हमारे तुम्हारे संवाद को जो प्राणी पढ़ेगा और सुनावेगा सो गर्भ के दुख से बचेगा, उनकी चौरासी कट जाएगी।